ओम नमस्षिवार राधे राधे आईए सुनते हैं मासिक सिवरात्री ब्रत कथा पूर्जन बिधी वैसे तो साल में एक बार महा सिवरात्री का ब्रत आता है और उसे बड़ी धूंधाम की साथ मनाया जाता है लेकिन हिंदी कैलेंडर के अमसा प्रतेक माह के क्रिश्न पच की चतूर दसीतिती के दिन मासिक सिवरात्री मनाई जाती है इस दिन ब्रत उक्वासरत भगवान सीव को प्रशन किया जाता है और रुद्राविशेक की भी परंपरा है जिस तरह शुमवार के दिन भोले नात का विधी विधाल से पूजा होती है बिलकुल उसी प्रकार मासिक सिवरात्री का भी महत्व है मासिक सिवरात्री मनाई जा रही है अगर आप भी ब्रत रख रहे हैं तो पूजा के बाद यह ब्रत कथा जरूर सुने सिवरार की अमसार प्राचिनकाल में छित्रभानू नामक एक सिकारी था जाद्वरों की हत्या करके वह अपने परिवार को पालता था वह एक साहुकार का कर्जिदार था लेकिन उसकारी समय परना चुका सका प्रोधि साहुकार ने सिकारी को सिवमठ में बंदी बना लिया सैयोग से उस दिन सिवरात्री थी शाहुकार के घर पूजा हो रही थी तो सिकारी ध्यान मगन होकर सिवशंबन्धी धार्मी बाते सुनता रहा चतुर्दसी को उसने सिवरात्री व्रत की कथा भी सुनी साम होते ही साहुकार ने उसे अपने पास बुलाया और रिल चुकाने के विशे में बात की सिकारी अगले दिन सारा रिल लटा देने का वचन देकर बंधन से छुत गया अपने दिन चरिया की भाती वह जंगल में सिकार के लिए निकला लेकिन दिन भर बंधी ग्रिह में रहने के कारण भूख प्यासी ब्याकुल था सिकार खोजता हुआ वह बहुत दूर निकल गया जब अंधेराव गया तो उसने विचार किया की रात जंगल में ही वितानी पड़ेगी वह वन एक तालाव के किनारे एक बेल के पेरवस चड़कर रात बिखने का इंतिजार करने लगा बेल बीच के नीचे सिवलिंग था जो बेल पत्रों से रहका हुआ था सिकारी को उसका पता न चला पड़ाव बनाते समय उसने जो तखनिया तोड़ी विच सयोग से शिवलिंग पर गिरती चली गए इस प्रका दिन भर भूखे प्यासे सिकारी का ब्रत्गी हो गया और शिवलिंग पर बेल पत्र भी चड़ गए एक पहर रात्री बीच जाने पर एक गर्भडी हिर्ली ताला पर पाने पीने पहुची सिकारी ने धनुस पर तीर चड़ा कर जिव ही प्रतेंचा खीची हिर्नी बोली मैं गर्भरी हूँ और शिग्री ही प्रशव करूँगी तुम एक साथ दो जीमों की हत्या करोगे जो ठीक नहीं है मैं बच्चे को जन देकर शिग्री ही तुम्हारे समझ प्रस्तूत हो जाऊंगी तब मार लेना शिकारी ने प्रतेंचा धीली कर दी और हिर्नी जंगली जार्यों में लुप्ध हो गई प्रतेंचा चड़ाने तथा धीली करने के वक कुछ बेल पत्र अनायासी तूट कर सिवनिंग पर गिर गए इस प्रकार उसी अन्जाने में ही प्रथम प्रहर कन पूजा भी शंपन हो गई कुछी देर बाद एक और हिन्नी उधर से निकली सिकारी की प्रसंता का ठिकाना न रहा समी पाने पर उसने धनुस पर बाद चड़ाया तब उसे देखे नी ने बिनम्रता पुर्वक निवेदन किया ही सिकारी मैं थोड़ी देर पहले दितू से निवरीत हुई हूँ कामातव विरहली हूँ अपने प्रिये की खोज में भटक रही हूँ मैं अपने पती से मिलकर सिग्र ही तुम्हारे पास आजाओंगी सिकारी ने उसे भी जाने दिया दो बार सिकार को खोकर उसका माता ठंका वह चित्ता में पड़ गया रातरी का आखरी पहर बीत रहा था इस बार भी धनुस से लगकर कुछ मेल पत्र शिवली उपर जा गिरे तथा दुसरे प्रहर का पूजन भी संपन हो गए तभी एक अन्य हिर्नी अपने बच्चे के साथ उधर से निकली सिकारी के लिए यह स्वड़ी मौसर था उसने धनुस पर तीच रहाने में देद नहीं लगाई वह तीच छोड़ने ही वाला था कि हिर्नी बोली हे सिकारी मैं इन बच्चों को इनके पिता के हवाले करके लवटाओंगी इस समय मुझे मत मारो सिकारी हसा और बोला सामने आए सिकार को छोड़ दू मैं ऐसा मुर्ख नहीं इस से पहले मैं दो बार अपना सिकार खो चुका हूँ मेरे बच्चे भूप्या से ब्यग्र हो रहे होंगे उत्तर में हिनी ने फिर कहा जैसे तुम्हें अपने बच्चों की ममता सता रही है ठीक वैसे ही मुझे भी ही सिकारी मेरा विश्वास करू मैं नहीं इनकी पिता के पास छोड़कर तुरन लवटने की प्रतिग्या करती हूँ हीर्णी का दीन स्वर सुनकर सिकारी को उस पर दया आ गए उसने उस मृगी को भी जाने दिया सिकार की अभाव में तथा भोग प्यास से व्याकूल सिकारी अन्जाने में ही बेल ब्रिक पर बैठा बेल पत्र तोड़ तोड़ कर नीचे फेकता जा रहा था पवफटने को हुई तो एक हिरिष्ट पुष्ट मृग उसी रास्ते पर आया सिकारी ने सोच लिया कि इसका सिकार वह अवश्य करेगा सिकारी की तनी प्रतेंचा दे मृग बिनित्स्वर में बोला ही सिकारी यदि तुमने मुझसे पुर्व आने वाली तीन मृगियों तथा छोटे-छोटे बच्चों को मा डाला है तो मुझे भी मानने में बिलम न करो ताकि मुझे अपने बियोग में एक छर भी दुख न शहना पड़े मैं उन हिरणियों का पती हूँ यदि तुमने उन्हें जीवन दान दिया है तो मुझे भी कुछ छर का जीवन देने की किरपा करो मैं उनसे मिलकर तुम्हारे समच उपस्थित हो जाऊंगा मुरिक की बात सुनते ही सिकारी के सामने पूरी रात का घटना चक्र भूं गया उसलिए सारी कथा मुरिक को सुना दी तब मुरिक ने कहा मेरी तीनों पत्निया जिस प्रका प्रतिग्या वधो कर गई है मेरी मिलक्तिव से अपने धर्म का पालन नहीं कर पाएंगी अतहजे से तुमने उन्हें विश्वास पात्र मान कर छोड़ा है वैसी ही मुझे भी जाने दो मैं उन सब के साथ तुम्हारे सामने सिग्र ही उपस्थित होता हूँ सिकारी ने उसी भी जाने दिया इस्प्रका प्रात होवाई उप्वास, रात्र जागर तथा सिवलिंग पर बेल पत्र चड़ने से अन्जाने में ही शिवरात्री की पूजा संपोड हो गई वह अनजाने में ही की हुई पूजन का पड़ाम उसे तिकाल मिला शिकारी का हिंसा थिर्दे निर्मल हो गया उसने भगवत भक्ती का वाश हो गया थोड़ी ही देर बार वह मिरिक्स परिवार शिकारी के समच उपस्थित हो गया ताकि वह उनका सिकार कर सकें किन्तु जंगली पस्मों की ऐसी सत्यता, सात्विक्ता एवं सामु ही प्रेम्भावना देखकर शिकारी को बड़ी गलानी हुई उसने मिरे परिवार को जीवन दान दे दिया अन्जाने में सिवरात्री के ब्रत का पालन करने पर शिकारी को मुझकी प्राप्ति हुई जब रितियुकार में यम्दू उसके जीव को लेने आये तो शिवगरों ने उन्हें वापस वे दिया तथा सिवरात्री को शिव लोक ले गए शिव जी की कृपा से ही अपने इस जन में राजा चित्रभानू अपने पिछले जन को याद रख पाए तथा महा सिवरात्री के महत्त को जान कर उसका अगले जन में भी पालन कर पाए अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें कमेंट करें शेयर करें हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन वाल पर सेट करने तक या गयाने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुच सके धन्यवाद